अज़े क्लास हम स्टार्ट करते हैं अध्याय वन विद्दुत आविश तथा छेत्र से और प्यारे बच्चों सबसे पहले हम नज़र डालते हैं कुछ घटनाओं पर शुश का मौसम में स्वेटर या उनी वस्त्रों को शरीर से उतारते समय हमें चटचट की ध्वनी सुनाई देती हैं इसी प्रकार हमने देखा है कि जब आकाश में गर्जन के समय तडित का उत्पन होना और एक और घटने पर हम नज़र डालते हैं कि जब हम टीवी या कम्प्यूटर के मौनिटर के नज़दी अपनी हथेली या इस्त्री किया हुआ कागत जब हम पास लाते हैं तो हमें विद्दू समवेदन महसूस होता है प्यारे बच्यों, क्या आप जानते हैं कि इन सभी घटनाओं के उत्पन होने का कारण क्या है? तो इन सभी गटनाओं के उत्पन होने का प्रमुक कारण हमारे शरीर में से होकर उन वैद्यूत आविशों का विसर्जन होना है जो विद्धूतरोधी प्रिष्टों पर रगड के कारण एकत्र हो जाते हैं और यह इस्थीर वैद्यूत या वैद्यूत आवेश के उत्पन होने के कारण है। चुकि यह आवेश रगणने या घर्षन से उत्पन होती हैं, अता इस्थीर वैद्यूत को हम घर्षन वैद्यूत भी कहते हैं। आईए अब हम देखें कि आखिर इसकी खोच कैसे हुई और किसने की तो इसकी खोच का श्रय जाता है 600 इसा पुर्व ग्रीस देश के मिलेटस के निवासि थल्सको उन्हों ने यह पाया कि जब एमबर नामक पदार्थ को उन या रेश्मी वस्त्र से रगड़ा जाता है तो उ लेकिन वास्तों में यही छोटा सा प्रयोग आधार बना आधुनिक यूग का आधुनिक यूग का आधुनिक यूग में वैद्धित के जन्म का लगभग 200 साल तक इस खोच की तरब किसी का ध्यान नहीं गया अब हम आते हैं सोल्वी शताबदी में जब गैलीरियों के समका जालिंग डॉक्टर गिलबर्ट ने प्रमानित किया कि एम्मर एवं बिल्ली के खाल की भाती बहुत सी अन्यवस्तुमें जैसे कांच तथा रेशम लाक और फलाल नेल आधी भी हैं जिन्हें कि जब हम आपस में रगड़ते हैं तो उनमें भी छोटे-छोटे पदार्थों क आकर्षित करने का गुणा जाता है घर्षन से प्राप्ते इस प्रकार की विद्दुत को घर्षन विद्दुत कहा जाता है इसे हम इस्थिर वैद्यूत भी कहते हैं बशर्ती पदार्थों को रगड़ने से उन पर उत्पन आविश वही पर इस्थिर रहे जहां वे रगड स्थिर रहते हैं इसे हम इन्य स्टाटिक्स के नाम से जानते हैं एलेक्टन इलेक्टरों यह मतलब आध्रस्थ्थ् इस ब्रेश्च में हम आवेश इट्रस्थ यह कि और इस जबकी वुर्श्था में है उससे समंधित गुंधुर्म का हम अध्यन करें। चूंकि ग्रीक भाषा में एंबर को हम इलेक्ट्रॉन कहते हैं, इसलिए इस अद्भूत गुन को विद्धूत या इलेक्ट्रिसिटी का नाम दिया गया, अता हम विद्धूत को निम्न प्रकार से हम परिभाशित कर सकते हैं। कि वह उर्जा जिसके कारण किसी पदार्थ में हलकी वस्तूओं को आकरशित करने का गुनुत पन्न हो जाता है, उसे हम विद्धूत उर्जा कहते हैं। का एक अंतर निहित गुण है, जिससे प्रतिक पदार्थ के परमाणों के इलेक्ट्रॉन वा प्रोटॉन के कारण वह विद्धूत बल आरोपित कर सकता है, तथा विद्धूत बल पर प्रतिक्रिया बल भी आरोपित करता है, विद्धूत आविश एक अधिश भौतिक हैं, तो इसके प्रकारों का अध्यन करने के लिए हम इस एक्सपारिमंट पर नजर डालते हैं, एक्सपारिमंट नमबर वन में हमने कांच की दो चड़े ली, कांच की इन चड़ों को हमने रेशम के कपड़े से रगड़ कर, जब एक दूसरे के पास लटकाया, तो हमने पा बिल्ली की खाल से रगड़ कर, आपस में पास पास लटकाया, तो हमने देखा कि ये एक दूसरे को प्रतिकरशित करती हैं, एक्सपरिमंट नमबर थ्री में हम देख रहे हैं, कि पहली चड़ कांच की हमने ली, जिसे रेशम के कपड़े से हमने रगड़ा, दूसरी चड़ प्लास्टिक रॉड हमने लिया, जिसे की हमने बिल्ली की खाल से रगड़ा, और जब हम इने पास पास लटकाते हैं, तब हम देखते हैं कि इनकी बीच जो है अकर्शिन होता है, प्यारे बच्चों, क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? जी हां, इस प्रयोग से हमें यह न प्लास्टिक की चड़, दोनों पर उत्पन आवेश की प्रकृती एक दूसरे से विप्रीत है, तो इस प्रकार बेंजमिन फ्रैंकलिंग नामक वैज्यानिक ने परिपार्टी के अनुसार हमें यह बताया कि कांच की चड़ों पर उपस्थित आवेश को हम धन आवेश का न पर विप्रीत आवेश या विजाती आवेश एक दूसरे को आकर शित करते हैं, आएए अब हम आगे बढ़ते हैं और हम देखते ही कि आखिर इन आवेशों का मेजरमेंट कैसे किया जा सकता है, तो इसके लिए एक एपरेटस जिसे की हम गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप क के नाम से जानते हैं, उसका प्रयोग किया जाता है, इसकी संट्रजना पर हम नज़र डालें, तो यहां यंत्र एक काच की बोतल के समान होता है, इसमें धातू की छड़ चित्रा नुसार खड़ी सेट रहती है, इस धातू की छड़ का उपरी सीरे पर धातू की डिस्क लग आइए हम की कार्यविदी पर नज़र डालते हैं जब हम किसी आवेशित वस्तु को एक उपस्थित कुछ आवेश की मातरा धातू की छड़ से होती हुई सोनी की पत्तियों तक पहुँच जाता है तथा प्रतिकरशन बल्के कारण पत्तियां जो है फैल जाती हैं। सोने की पत्तियों में फैलाव वस्तु पर आवेश की मात्रा का एक अनुमानित मान प्रदान करता है अर्थात पत्तियों में यदि फैलाव अधिक है तो वस्तु पर उपस्तित आवेश अधिक होगा तथा फैलाव यदि कम है तो इसका तातपर यह है कि वस्तु पर उपस्ति आविश की मात्रा कम होगी इसके द्वारा हम दो आवेशित वस्तू की आवेश की प्रकृति के बारे में भी हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले एक वस्तू को धात्विक छट सर समपर्ख कराते हैं जिस स्वण पत्तियों में फैलावाता है अब दूसरी वस्तू को इस पर्ष करवाते हैं यदि दोनों वस्तूओं पर समान प्रकृति का आवेश होगा तो पत्तियों में और अधिक फैलावाएगा और यदि दूसरी वस्तू पर विपरीत प्रकृति का आवेश है तो सोनी की पत्तियों के फैलाओं में कमी आएगी तो इस प्रकार इस इलेक्ट्रोस्कोप से हम यह भी पता लगा सकते हैं कि वा दो वस्तूओं पर उपस्तित आवेश समान प्रकृति के हैं या की विपरीत प्रकृति के आईए अब हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स कंसर्प्ट की ओर चलते हैं चालक तथा विद्दुत रोधी प्यारे बच्चो यदि हम तामबे की छड़ को हाथ से पकड़ कर उनी वस्त्र से रगड़े तो उनी कपड़े से तामबे की छड़ पर इस्तनांत्रित आवेश शरीर से होती हुए धर्ती में चला जाता है और फल्स रूप छड़ आवेशित नहीं हो पाती इसलिए चालक छड़ को एक कुचालक पदार्थ का हैंडल लगाया जाता है जिससे वह कुचालक पदार्थ इलेक्ट्रॉन को धर्ती में प्रवाहित होने से रोकता है तो इस प्रकार हम चालक को डिफाइन कर सकते हैं कि जो पदार्थ आसानी से अपने मेंसे होकर विद्दूत को प्रवाहित होने देते हैं उन्हें हम चालक कहते हैं उनमें ऐसे गति के लिए अपेक्षाक्रित स्वतंत्र होते हैं जैसे धात्वे मानो तथा जन्तू शरीर और प्रत्वे आईए अब हम देखें कि आखिर विद्धुत्रोधी पदार्थ क्या है तो वे पदार्थ जो अपने में से प्रवाहित होने वाली विद्धुत पर उच्छ प्रतिर संपर्कन के नाम से जानते हैं उसका अध्यन करते हैं तो जब हम किसी आवेशित वस्तू को प्रत्वी के संपर्क में लाते हैं तो उसका अतरिक्त आवेश जोड़ने वाले चालक जैसे हमारे शरीर में से होते हुए छणिक विद्धुत्धारा उत्पन करके भूमी में चल जाता है आवेशो के भूमी के साथ बंटन की इसक्रिया को ही हम भू संपर्कन या की अर्थिंग कहते हैं इस डाइग्राम से हम देख सकते हैं कि भू संपर्कन विद्धुत परिपत्धों एवं अनुप्रयुक्तियों की सुरक्षा के लिए की एक व्यवस्ता है प्यारे ब उसमें धातू की मोटी प्लेट गहराई तक हम गाड़ देते हैं और इस प्लेट से मोटे तारों को निकाल कर भवनों में इन तारों का उप्योग मुख्य आपूर्ति के निकट भू संपर्कन के लिए या अर्थिंग के लिए किया जाता है क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यो धातू के आउरण से इस पर्श होने पर आवेश भूमी में प्रवाहित हो जाए यदि ऐसा ना हो तो क्या होगा यदि हम इस अर्थिंग के द्वारा हम तार को हम ना जोड़ें तो या तो इससे छती पहुँचना या दुरगटना होना अपरिहार के हो जाएगा क्योंकि हमारा माना और शरीर विद्दुत का बहुत अच्छा चालक है तो इसलिए हम जग घरों में विद्दुत की आपूर्ति करते हैं तो हम तीन तार का उप्य जोग करते हैं विद्दुन में तार उदासीन तार तथा भू संपर्क तार इन में से पहले दो तार विद्दुत धारा को शक्ति स्टेशन से युक्तियों तक ले जाते हैं तथा तीसरा भूमी में गड़ी धातु की प्लेट से जोड़ा जाता है जब भी हमारे घरों में इलेक्ट्रिकल अप्लैंस जैसे विद्दुत इस तरी राफ्रेजरेटर टैलिविजन के धातु के आवरण भू संपर्क तार से जुड़े होते हैं और जिससे कि यदि परिपत में कोई तुटी आ गया या विद्दुन में तार का धातु के आवरण से इस पर्ष हो तो उन कि यहां पर इष डाइगराम के माध्यम से हम देख सकते हैं कि आखेर हमारी घरों में अर्थिंग सिस्टम यदे तडित चालक क्यों लगाय जाते हैं हम देखते हैं कि यदि हम तडित चालक लगाएं तो आकाश में तडित के समय जो विद्दुत विसर्जन होता है वो विद्दुत विसर्जन तारों के माध्यम से भूमी में प्रवाहित हो जाता है और जिससे की हमारे भावनों को कोई छती नहीं पहुँचती तो इस प्रिकर हम देखते हैं कि अर्थिंग वह व्यवस्था है जिसके द्वारा हम अपने भावनों की सुरक्षा कर सकते हैं, साथ हिसाथ, इलेक्टरिक परिपत और अनुप्रयोगतियों की सुरक्षा भी किया जा सकता है, तो आज ही क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं और इससे पहले हम आपको कुछ exercise यहाँ पर दे रहे हैं जिसे की आपको solve करना है यहाँ पर देखिए question number one आपको दिया जाता है कि जब काँच की छड़को रेशम के तुकड़े स्रगड़ते हैं तो दोनों पर आवेश आ जाता है इसी प्रकार की परिखटना का वस्तों के अन्य युगमों में भी प्रेक्षण किया जाता है इसपश्ट कीजिए कि यह प्रेक्षण आवेश तनरक्षण के गुणों से किस प्रकार सामंजस्य से रखता है क्वश्टन नमबर टू है आपके लिए कि सिल्क से रगड़ी गई काच की छड़पर किस प्रकार का आवेश होता है क्वश्टन नमबर थ्री है फर से रगड़ी गई रबड़ की छड़पर किस प्रकार का आवेश होता है और question number 4 है आपके लिए कि आवेश को सबसे पहले धन वर्रण चिन्नक किसने प्रदान किये इसी के साथ आज की class हम यही समाप्त करते हैं Thank you